पैसे एटने की आड़ में कई लोगों को शादी के जाल में फसाने वाली लुटेरी दुलहन को उसके प्रेमी के साथ जरीपट का पुलिस ने गिरफतार किया है। कि आरोपी लुटेरी दुलहन भावी का उर्फ मेघाली मनवानी अपने प्रेमी मैयूर राजो मोटघरे के साथ मिलकर लोगों को एठने का काम करती थी। दोनों जूनी मंगलवारी नाकपर निवासी बताई जा रही हैं। महेंदर वानवानी से मुलाखात हुई करमना मार्केट में वो सबजी बेचने का बड़ा डिलर है। इसके साथ पहचान हुई। पहचान आगे बड़ी। बाद पहुछान आगे गञे घर में गथी ना को अंधे ल मुक्षान Germueni का अगे में टूं इसके लोग ने घर में घर में अशाधी लगा दई दूसरी ही दिन ही इनोजेट। जो नेखादी वुर्फ भावी का वनवानी जो है वो अलग से किराय के घर में रहने लगे जाते टाइम उसने घर से कुछ फ्रीज सोफा ये बेड और कुछ शादी के टाइम जो जेवर्स दिये थे वो भी साथ में लेके गई किराय के घर में कुछ दिन रहे और रहने के महिंदर वनवानी जो कंप्रेनन्ट है उसके खिलाप में 377 और उसके घर के रिलेटेव उसके उपर बाकी सेक्षन के तहत ओफेंस रेजिस्टर किया है पहला ओफेंस रेजिस्टर हुआ पाद में फिर दूसरा और उसके जबानत पे आ गया है फिर और उसको साथ में रहने का निवासी भी मेघाली के प्रेम जाल में फजगया था बाद में मेघाली ने दुर्शक्रम के मामले में उसे फसाने की धंकी दे कर उसे जैसे तैसे शादी कर ली लेकिन बाद में मेघाली ने दहिश्ट प्रताणना अनैसर के कृत्य और मार पीट करने का मामला महिंदर औ गिरफतार कर जेल भेजा गया शातिर दिमाग में घाली जेल तक जापोची और महिंद्रों को यह कह कर धंकाया कि उसे चार लाक रुपए नहीं मिले तो उसकी जमानत नहीं होने देंगे इसके बाद महिंद्र ने अपने पिता से रकम मांगा मेधाली की देशत में आकर की सुनाई इस मामली की गंभीरता को देखते हुए उन्होंने मंगलवार की सुबे मेधाली और मयूर को गिरफतार कर उनसे पूरी जानकारी हासल की गौर तलब रहे कि मेधाली ने अभी तक कई लोगों का बसा वसाया घर तोड़ चुका है प्रेमी मयूर के खिलाव भी उ खिलेश भारतवाच के साथ रुपा पंडित की रिपोर्ट